तो प्यारे student Sadguru ITI industrial area Buxar, मैं प्रमोद कुमार। मैंने कल के वीडियो में आप लोगों को स्क्रू थ्रेड के पार्ट्स के बारे में जानकारी दी थी। आज उनको हम आपको इंट्रोडक्शन करवाएँगे, परिचय करवाएँगे किसका वर्क क्या होता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। चलिए देखिए, पहले इंट्रोडक्शन करते हैं हम। देखिए, इंट्रोडक्शन परिचय में लिखा हुआ है, ध्यान से इसको पढ़िए, आप पढ़ भी सकते हैं कि विभिन्न ढांचों, मशीनों व अन्य इंजीनियरिंग उत्पादों को अस्थायी रूप से जोड़ने के स्क्रूड फास्टनर का प्रयोग किया जाता है। इसका काम यह है कि पार्ट्स व फास्टनर को बिना हानि पहुंचाए पार्ट्स को अलग किया जा सकता है। देखिए, इसका काम यही है कि पार्ट्स और फास्टनर को हानि पहुंचाए पार्ट्स को हम इसको अलग कर देते हैं। कल ही बताए थे आप लोगों को, ये सेमी परमानेंट फास्टनर है। देखिए, इसमें नट बोल्ट स्क्रू व बिना थ्रेडिंग के फास्टनर जैसा ही कार्ट्स जिनमें आदि प्रमुख है। अब देखिए, स्क्रू थ्रेड क्या होता है? बाह्य आंतरिक रूप में एक यूनिफॉर्म सेक्शन के सिलिंड्रिकल या क्रोनिकल भाग पर बनाया गया हेलिकल प्रोजेक्शन थ्रेड कहलाता है। थ्रेड किसे कहते हैं हम? जैसे कि एक कोई सिलिंड्रिकल छड़ ले लीजिए, सिलिंड्रिकल रॉड के बाहरी सरफेस पे एक यूनिफॉर्म में जो खांचा कटा होता है, एक यूनिफॉर्म में जो रेशा कटा होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं थ्रेड। जैसा कि फिगर में आप देख पा रहे हैं, फिगर में ये एक सिलिंड्रिकल रॉड है और इसके ऊपर में एक यूनिफॉर्म में, यानी एक ही एक ही डायमीटर के, एक ही पिच, एक ही रूट, एक ही क्रस्ट के एक यूनिफॉर्म में जो धारी उगी हुई है या जो खांचा कटा हुआ है, वही थ्रेड कहलाता है। देखिए, मेजर डायमीटर का जो बात है, कल आपको बताए थे भी, बताए भी थे, यह आंतरिक या बाह्य स्क्रू थ्रेड का अधिकतम व्यास है। मेजर डायमीटर जो होता है वो इंटरनल या एक्सटर्नल स्क्रू थ्रेड का सबसे बड़ा डायमीटर होता है। अब आगे चलते हैं दो नंबर माइनर डायमीटर। यह आंतरिक या बाह्य स्क्रू थ्रेड का न्यूनतम डायमीटर क्या होता है?
इंटरनल और एक्सटर्नल स्क्रू थ्रेड का सबसे कम व्यास होता है ये माइनर डायमीटर। और पिच डायमीटर या इसको बोलते हैं हम लोग एक और नाम से जानते हैं इसको इफेक्टिव डायमीटर, पिच डायमीटर या इफेक्टिव डायमीटर। देखिए पिच पॉइंट्स के आर पार का व्यास जो मेजर व माइनर व्यास के मध्य में होता है। पिच के पॉइंट्स के आर पार का व्यास जो मेजर और माइनर डायमीटर के मध्य में होता है। देखिए यहाँ पे दिखाया भी गया है, जो मेरा पिच डायमीटर है वो मेजर और माइनर डायमीटर के मध्य में है। अब देखिए डेप्थ ऑफ थ्रेड, क्रेस्ट और रूट के बीच की लंबी दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, डेप्थ ऑफ थ्रेड। देखिए यहाँ पे डेप्थ जहाँ लिखा हुआ है, क्रस्ट और रूट के बीच की जो लंबी दूरी है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, डेप्थ ऑफ थ्रेड। पिच, देखिए दो थ्रेड के बीच की दूरी जो या लगातार क्रस्ट के बीच की दूरी को हम लोग भी पिच बोलते हैं। देखिए पिच यहाँ पे दिखाया गया है, दो थ्रेड के बीच की दूरी को पिच बोलेंगे या एक क्रस्ट से दूसरे क्रस्ट के बीच की दूरी को हम लोग पिच बोलते हैं। ये देखिए स्लोप ऑफ थ्रेड, पिच का आधा भाग, पिच के आधा भाग को हम लोग क्या बोलते हैं, स्लोप ऑफ थ्रेड। यानी एक थ्रेड से दूसरे थ्रेड के बीच की दूरी का जो आधा भाग है उसी को हम लोग बोलते हैं स्लोप ऑफ थ्रेड। और देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे लीड। लीड यानी अगर हम किसी बोल्ट में नट को डाल के एक राउंड घुमाते हैं तो उस एक राउंड में जितनी दूरी तय करेगी उसी को हम लोग बोलते हैं लीड। उसी को क्या बोलते हैं हम, लीड। तो डिफरेंस, डिफरेंस स्टार्ट की लीड आपको मिलेगी, जैसे single start, double start, triple start. तो ज़्यादातर सिंगल का यूज होता है, डबल और ट्रिपल स्टार्ट का यूज वहीं पे किया जाता है जहां जल्दी और खोलने और कसने की आवश्यकता होती है। डबल स्टार्ट का मतलब अगर हम किसी नट में, सॉरी किसी बोल्ट में नट को डाल के एक बार घुमाएं तो वो दो चूड़ी की दूरी तय करेगा, उसी को हम लोग बोलते हैं डबल स्टार्ट। एक चूड़ी की दूरी तय करेगा तो सिंगल स्टार्ट। अब देखिए अगला है screw thread general. Screw thread general या पैरेलल या स्क्रू थ्रेड और टेपर स्क्रू थ्रेड, इन सब जनरल्स के बारे में कल के वीडियो में मैं जानकारी दूंगा। तो धन्यवाद।